असलाम अलेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आप सबको YouTube चैनल English Literature पे वालकम कहती हूँ आज जो हम डिसकस करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर वो है Point Shadows by Kamila Shamsi Kamila Shamsi का जो नोवल है बहुत ही significant नोवल है बहुत ही importance रखता है History के अंदर, Post-Colonial Studies के अंदर, इसके अंदर, Post-Colonial Studies के अंदर, इसके उपर Post-Colonial, जो यह थेरी अपलायकर के बहुत जादा काम किया गया है क्योंकि कि सब्सक्राइब भी जो है वह एक Post-Colonial Novelist है, Post-Colonial Writer है एक feminist भी है जो कि feminism को बहुता प्रमोर्ट करती है अपने राइटिंग के अंदर अगर शम्सी के novels की बात किया तो शम्सी ने seven novels लिखे हैं अब तक और उनमें से जो सबसे पहला इनका novel है वो है In the City by the Sea Second novel इनका Salt and Saffron Third novel है Cartography जो कि 2004 में पब्लिश हुआ था Fifth है इनका novel Broken Verses जो कि 2005 में पब्लिश हुआ था Sixth novel Burnt Shadows जिसको हमने अभी पढ़ना है वो 2009 में पब्लिश हुआ था और इसके लावा जो इनका novel है वो है Home Fire जो कि 2017 में 2017 में पब्लिश हुआ था Mostly इनके जो novels की setting है वो कराची रही है अगर हम कामला शमसी के birth place की बात करें या date of birth की बात करें तो वो 1973 में पाकिस्ताने पैदा हुई थी और ये मुरीदा शमसी जो कि एक जर्नलिस्ट है उनकी बेटी है और ये कराची में ही बड़ी हुई इन्होंने USA में अपना पढ़ा यूएस से इन्होंने study की और अब currently जो ये रह रही है लंडन में रह रही है अगर हम stylistic aspect की बात करें शमसी के तो हम कह सकते हैं इनका writing style जो है वो unique है क्योंकि जो इनके novels हैं हम देख सकते हैं इनके novels के इंदर उनने एक unique way ही यूज की है अपने writing के इंदर और इनके जो writing का एक important feature ये भी है कि that she paints pictures through the rhetorical devices and visual images ठीक है और एक और remarkable feature इनका ये है कि मतलब बड़ी cunningly एक clever way में describe करती है cities को, characters को, situation को ठीक है इनका अपना ही एक style है जिसके through ये हर हर चीज को बहुत ही vividly और बहुत ही beautifully portray करती है हम हम अपना time जाए कि ये बगार अपने main जो novel है हमारा burn shadows उसकी तरफ आते है जैसे कि मैंने बताया आपको कि burn shadows 2009 में publish हुआ था बहुत ही remarkable fiction है ये कमिला शमसी जी का ये जो है एक epic historical novel है एक grand जिसके अंदर एक grand theme हो historical जो के history के बारे में बताए ठीक है इसके अंदर different histories को discuss किया है कमिला शमसी ने इस novel के अंदर जो के explore करता है intertwined fates of two families दो families है उनके fate को बताएगा ठीक है और वो family कहां से बिलोंग कर रही है वो family विसकली post world war second world से बिलोंग कर रही है उनके बारे में ये novel बताएगा हमें अगर हम इस novel के themes के बारे में बात करें तो basically सबसे major theme इसके अंदर दो है एक है post-clonial theme और दूसरा है feminism post-clonial के अंदर ही हमारे पस hybridity का concept आजएगा, other का concept आजएगा, diaspora का concept आजएगा, unhomeliness का concept आजएगा ये important concept है जो के हम इस novel के अंदर देखेंगे सबसे important issue जो हम throughout इस novel में देखेंगे वो होगा identity crisis का ठीक है और colonial rule का भी क्योंकि हमने post-clonial के बात कर दीना तो उसमें colonial rule भी आजएगा किस तरह अंग्रेजों ने आकर बरसगीर पे अपनी हकूमत काइम की थी फिर उसके बाद जो इंडियन्स थे और जो मुस्लिम थे उनके एक साथ क्या condition मतलब सूर्ते हाल पेश आई थी वो सब कुछ हम इस novel के अंदर critically देखेंगे इसी के साथ मैं शमसे के novel की खासियत बताती चलूँ आपको कि इस novel को more than 20 languages जो है उसमें ट्रांसलेट किया जा चुका है जो नोबल है basically यह four dramatically different generations and locations जो हैने 20th century के अंदर उस पे प्लेस करेगा इस बुक की जो डिवियन की गई नोबल की वो four parts में की गई है ठीक है फैदे तो प्रोलोग आ जाता है ना उसके बाद first part आता है जिसका नाम है the yet unknown world नागसागी 9 August 1945 यह first part का नाम है the yet unknown world नागसागी 9 August 1945 और second part जो हमारे पास है wailed birds दिलही 1947 थर्ड पार्ट जो हमारे पास है part angle warriors पाकिस्तान 1982 से 1983 और fourth और last part जो है उसका नाम है the speed necessary to replace laws new york अफगानिस्तान 2001 तो 2002 यह four different parts के अंदर इस novel को divide किया गया है और यह four के four parts जैसा कि आपको नामस पता लग रहा होगा कुछ ना कुछ history को इंडिकेट करते हैं कोई ना कोई history को reflect कर रहे हैं ठीक है तो इसी लिए इस novel को understand करने के लिए हम लोग को historical background जो हो पता होना चाहिए और हम लोग वो साथ साथ discuss करते जाएंगे जब यह novel start होता है ना तो प्रोलोग से पहले यहां पर epigraph आता है हमारे पास ठीक है epigraph के अंदर जो हमारी writer है कमीला शमसी उन्होंने आगा शाहिद अली एक poet है किश्मीरी poet हैं उनकी ना poetry की lines quote की है मैं उसको पढ़ना चाहूँगी मैं पढ़ूँगी भी A time to recollect every shadow everything the earth was losing A time to think of everything the earth and I had lost of all that I would lose and of all that I was losing यह जो line है ना यह lines basically reflect कर रही है partition को ठीक है यह theme of partition of the Indian subcontinent in 1947 को reflect कर रही है ठीक है और साथ ही साथ यह book जो है ना यह wide history जो है उसको cover कर रही है जब novel start होता है तो मैंने जासे के बताया novel का part 1 जो chapter number 1 है उसका नाम The Yet Unknowing World Nagasaki 9 August 1947 और आपको याद होगे कि 1947 में Nagasaki Hiroshima Nagasaki के उपर attack हुआ था तो यह first part उस history को discuss करेगा अब हम अपनी जो summary है उसकी तरफ प्रोपर आते हैं बात करते हैं प्रोलोग की जैसा कि मैंने यह पर point लिखा है कि जो book है opens with a brief prologue depicting a man being stripped and shackled in a prison cell wondering how his life has come to this point कि अब जब book start होती है तो वो एक प्रोलोग से start होती है उस प्रोलोग में क्या होता है कि एक बंदा है ठीक है वो एक जेल में बैठा हुआ है उसको मतलब बांदा हुआ है shackled किया हुआ है चेंज के साथ अब क्या हुआ है वो वहाँ पर सोच रहा है कि मैं यहाँ पर कैसे आया ठीक है how did it come to this he wonders यह book की लाइन है वो सोचता है इसके इंदर और जब यह prologue start होता है ना उसकी starting line क्या है once he is in the cell they unshackled him and instruct him to strip he takes off the grey winter coat with brisk efficiency and then as they watch arms folded his movement slow fear turning his fingers clumsy on belt buckles shirt buttons so on यह मैंने थोड़ी से टेक्स पढ़ी है इसलिए पढ़ी ता के आप कुटेशन जो है अपनी questions वगरा के अंदर कोड कर सके यह starting यह से होती है और इस prologue की ending यह पर होती है how did it come to this he wonders अब जो प्रोलोग है ना यह प्रोलोग basically पूरी स्टोरी के हमें हिंट दे रहा कि स्टोरी में क्या होने वाला हम जो प्रोलोग पढ़ते हैं हमें नहीं पाता स्टोरी के अंदर क्या हुआ लेकिन प्रोलोग पढ़के आइडिया हो रहा है कि कोई बंदा है जो कि जेल में बैठा है और उसको पुलीस पकट के ले गई हुई है और उसको जेल में बंद किया हुए उन्होंने और उस टाइम पीरिट पर वो सोच रहा है कि मैं यहां पर क्यों आया है मेरे साथ यह क्यों हुआ है मैंने मेरा कसूर किया है उस टाइम पर यह सोच रहा जो कि जेल में बैठा हुए अब ये कौन है हमें शुरू से एंड तक नहीं पता अभी तक डिसकस करते हैं स्टोरी को अब क्या हुआ था कि आपको याद होगा कि जब वर्ड वर्ड सेकिंड हुई थी तो उस टाइम पिरेट पे यूएस नेना डो नुक्लियर वैपन जो थे वो जैपनीज सिटीज के उपर हिराशुमा और नागसा की के उपर अटैक कर दिया था यह अटैक जो थे ना सिक से ले की बात की जाएगी इस चैप्टर के अंदर के उस टाइम पे क्या लोगों की सफरिंग चल रही थी स्टार्ट करते हैं अब यहां पर क्या हुआ अब इस चैप्टर के विलकुल स्टार्टिंग पे हमारे पास एक क्रेक्टर इंटेड्यूस होता है वो है हिरोको तनाका का य यह जैपनीज गर्ल है जो के टीचर भी है ट्रांसलेटर भी है इसको डिफरेंट लैंगवजिस पर कमांड भी है और यह सफरर भी है जो अटैक वहां पे होना है उसका इसके फादर को ट्रेटर के नाम से मुशूर कर दिया गया था और इसकी मदर के डेथ होगी थी और इस हमारा कांसर्ण हिरोको के साथ है जो हिरोको का करेक्डर है उसके साथ पता लगया होगा पो के हिरोको कौन है." नेक्स क्लेक्टिर हमारे पास इसके इंट्रेट वेस का, ठीक है, कॉन्रेट जो बिसिकली कौन है, एक जर्मन मैन है, जो कि बर्लिन से बिलॉंग करता है, और ये जपान में आया है, अपनी प्रोपर्टी को कैप्चुरिंग करने के लिए, और साथ इसाथ एक बुक लिखने क लिए जो बुक थी, उसका टॉपिक था कोस्ट में पॉलिटियन, ये हिरोको तुनाका को अपने पास हायर कर लेता है, और योशी नाम का एक बंद है, जो के कॉन्रेट का फ्रेंड है, वो इंट्रेड्यूस करवाता है हिरोको तुनाका को कॉन्रेट के पास, ठीक है, और कॉन्रेट को हिरोको से मुहबबत हो जाती है, और कॉन्रेट प्रोपोस भी करता हिरोको को, जो हिरोको है, वो एक्सेप्ट कर लिए थे उसका प्रोपोसल, फिर उसके बाद बहुत हर इनलाव, अब जब ये दोनों हिरोको को और कॉन्रेट को मुहबबत हो गई है, तो इस पास जाना है मुझे ठीक है तो हिरोको कहती है ठीक है चले जा medidas हो अब वो बड़ा उदास होती है उसके जाने पे अब वो जब निकल जाता है घर से उस टाइम पर हिरोको अपने मदर का की मोना निकालती है वो पहनती है उसके बैग पर थि के क्रेंड बनी क्या हुआ हिरोको ने पैना हुआ कि मोनो और अचानक की एक ब्लास्ट हो जाता है जब ब्लास्ट होता है तो हिरोको की जो बैक है पूरी ब्लड से बर जाती है और कॉन्रेट जो होता है वो उस ब्लास्ट में मर जाता है कॉन्रेट कभी वापस नहीं आता अब यहां पे क्या ह हुआ कि जब हिरोको है उसकी जब ब्लड से भर गई तो यहां से हिरोको को एक डिजीज हुई वो थी PTSD अब जब लोस तो हो गया ठीक है उसको डिजीज भी हो गई उस पे ना तब वो सोचती है कि मैं जो ना कॉंडड की सिस्टर का नाम क्या है I-L-S-E कहती है मुझे उससे मिलना चाहिए मैं उससे मिलने जा रही हूँ वो ना दिलही में रहते हैं ठीक है तो ना अब दोनो मैं मतलब कि दोनों कहärी हूँ यह कॉंडड की जो फियोंसे थी Hiroko Hiroko जा रही है अब Konrad की सिस्टर आइल्स से मिलने के लिए ठीक और आइल्स कहाँ पर रहती है आइल्स अपने हस्बेंड के नाम अपने हस्बेंड के पास रहती है उसका हस्बेंड जो उसका नाम जेम्स बर्टन है और ये दिली के अंदर है और अब आयल्स ने अपना नाम बतल के Elizabeth Burton रख लिया हुआ है इतना क्लियर हुआ आपको इसके बाद क्या होता है next part शुरू हो जाता है second part जिसका हमने नाम दिया था वो था wild birds का दिली 1947 एक और historical यहां पर इबंट आने वाला है कि 1947 में क्या हुआ था देली में पार्टिशन होगी थी ना वह वाला टाइम दिखाया जगा यहां पर अब क्या हुआ है के ना टू येर्स लेटर दो साल गुज़र चुके हैं 9 अगर्स्त 1945-1947 का टाइम पिरिट यहां पर दिखाया यहारे पास सज्जाद अश्रफ ठीक जिसका पूरा नाम है सज्जाद अली अश्रफ यह एक मुस्लिम बौए है ठीक है और इसकी फैमिली जो है दिली के अंदर कहां से आई थी तुर्की से आई थी 7 centuries before और जब सज्जाद की फैमिली तुर्की से दिली आई थी ना तब दे कि हिरोको ना वो इंडिया में आती है दिली को विजिट करती है ठीक है को है रिट की देथ हो गई हिरोको मूफ टु डेली एली आ गई है और यहां पर जाय पर james बर्टन से और इलिजबेट बर्टन से और सज्जाद से मिलती है मैं भो एक अँस को जेम्स का ही नेम है वह कि अपने घर भी लेके नहीं आना चाहता अब यहां पर मैं आपको कुछ पाते पता दूं मैंने आपको पताया जेम्स का ये कौन है एक इंग्लिश मैन मैंने आपको बताया एलिजबेट का जो कि इसका असली नाम आइल्स है जर्मन से बिलोंग करती है लेकिन अपना नाम सिस्टर है और मैंने आपको बताया सज्जाद का सज्जाद को ने बिसिकली सर्वेंट है बर्टन फैमिली का जिसको कॉन्रेड ने यहां पर ड्यूटी पर काम पर लगवाया था ठीक हो गया अब मैंने बताया था आपको के जेम्स जो है वो हिरोको को देखके खुश नहीं करते हैं चिटचट हापस में तब उससे बताल लगता कि इसके भाई की फियोन से थी यह तो वो कहती है हिरोको के तुम आजो तुम हमारे साथ अंदर ले लो ठीक है अब हिरोको जो है जब उसको आयल्स ने कह दिया उनके साथ स्टे करने के लिए स्टे विद देम तो हिरोक कि हुआ होता है अब क्या हुआ है हिरोकों को वो सिखाता है अर्दू क्कि हिरोको को लेग्वजी सीकने का पहुआ थे म्यास होता है ना तो वो रि Philli को उर्दू सभाता है तो दोनों के अत्टेशमें जो बोत आर इन लव ठीक है कि औंडे वॉन्ट दें टुगई उक और कभी भी अलाउन करें उनकी साधी को और कहते इन फैक्ट इसकी फैमिली में उस उस वो ट्रोडिशनल किसम की शादियां पसंड करती हैं उनको और रेंज़ मेरजिस पसंड एंट तो वह और हिरोकों मिलके दिल्ली को चोड़ने का प्लान बनाते हैं इस्तंबुल चल जाते हैं और वहां पर जाके शादी कर लेते हैं और जब यह वापस आते हैं ठीक है when they attempt to return जब वापस आते तब क्या होता है कि partition of India हो चुकी होती है पाकिस्तान बन चुका होता है और उनको रोक दिया जाता है दिली में एंटर उने से और उनको force किया जाता है कि वो जाके कराची में settle हो जाएं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि mostly setting जो कमिला शमसी के novel में हमें नजर आएगी वो कराची होगी इसमें भी कराची आ गया अभी कराची में settle हो गए है ठीक अब क्या हुआ हमारे पास स्टोरी फिर जम कर गई है 1982 में आ गई है इट मीन्स के थर्ड पार्ट स्टार्ट हो गया हमारा यहां पे partition का अच्छा अब क्या हुआ है पार्ट थ्री है पार्ट एंगल वर्यर्स पाकिस्तान 1982 से 1983 यह थर्ड पार्ट का नेम है अब स्टोरी जम कर गई है 1982 के अंदर ठीक है अब भी कब हो रही है यह स्टार्ट हो रही है 35 years later अब क्या हुआ है सजाद की और हिरोकों की शादी हो चुकी हुई है और यह कराची में ही रह रहे है जो के पाकिस्तान के अंदर है 1982 में सजाद लो जाने का बहुत अधा शौक था लेकिन वह वहां पर जाने ही पाता उसको घिफब करना पड़ता अपने इस आईडिया को और उसको एक सौप फैक्टृ जलानी पड़ती है सौप फैक्टरी ठीक है और उसकी उमीदे सारी अपने बेटे से होती है कि उसका बेटा जो है वो अब लो में जाए हान जी बिलकुल सजात और हिरोको का बेटा पैदा हो चुका हुआ है उसका नाम है रजा और सिर्फ पैदा नहीं हो गया बलके बड़ा भी हो गया 16 साल का है 16 years old son रजा ठीक है बहुत अच्छा स्टूडेंट था ठीक है और उसके बाद जो है ना इसका झायता था के यह लो करें लेकिन यह खुद लो में जाना नहीं जाता था यह खुद विकील नहीं बनना चाहता था और इसलिए जब भी इसका टेस्ट होता था जब यह जाता था तो wiping चाहँ होते थे हार टाइम और इसी वज़ा से यह अपने एक्जामस में रह जाता था लेकिन इसका दोस्त था ठीक है वो उसने इसली पास कर लिया and move on with their lives while Raza is forced to wait for the next opportunity to take the test उसको इंतिजार करना बड़ा Raza को लेकिन इसका दोस्त था दोस्त थे जो वो निकल गए आगे अब क्या होता है अपना रजा की life के इंदे ट्विस्ट आने वाला है और फिशंक मार्केट it important place यहां पे रजा की दोस्ति होती है एक बंदा है एक लड़का है उसका नाम अब दूला है वह एक अफगान है ठीक है अफगानी बंदा है उससे इसकी दोस्ति हो जयते ही रजा misunderstand करता है रजा को और उसको गन वगरा दिखा देता है और साथ ही साथ अबदुल्ला को जब वो गन दिखाता है और अपने साथ उसको military training में ले जाता है और वो रजा को मुझा ही दीन के बारे में बताता है ठीक है और साथ ही साथ ना वो बताता है के बारे में that how to learn to fight the Soviets जो वो लोग जो इन्वेट करने वाले अफगानिस्तान के अंदर उनसे कैसे आपने लड़ना जगड़ना है उसारा आपको अफगानी जो है आपको ट्रेन कर देंगे जो मुझाही दीन है अब रजा जो है वो तो एगरी हो जाता है अब दूला के साथ वो तुम्हा जाने के लिए कि वो तुम्हाँ सक्या त्रेनिंग कैप में जाएगा कहता है उसको अब उस टाइम पे यहाँ पे नोवल केंदर हैरी बर्टन का करेक्टर आता है जो के बेटा किसका है जेंज का और आइस का ठीक है मैने पे जेकुब लिखा वो फी जेंज ने तो अब वो जो है ना सजजाद और हिरोकों को मिलने के लिए आता है उस ताइम पे अब जब मिलने आता है क्योंकि हैरी बर्टन जो है बेसिकली एक इंग्लिश मैन है और यहां पर अफगान का और इंग्लिश मैन का क्लैस्ट चल रहा था और उसी टाइम पर जो रजा है वह अब वहांपे क्या हुआ जो अफगानी थे उनको लगा कि जो रजा है इसकी एफिलेशन है अमेरिकन के साथ हैरी बर्टन के साथ जो के बेटा किसका था आयल्स का और जेम्स का और रजा की फैमिली को मिलने आया था अब वो जो है रजा को जाने ने देते रजा को अपने पास रख लेते हैं लेकिन उस टाइम पे सजाद बड़ा परिशान होता अपने बेटे को लेके कि रजा काफी दिनों से घर वापस नहीं आया और सजाद अपने बेटे रजा की बड़ी तलाश करता है सजद्र करें, एक दिन सजद्र फादर की जगहां है, वहां पर एक दिन बाप सजद्र के उपर अपर प्रेइए की चैजद्र गोली मार देता है, वहां सजद्र की डेथ हो जाती है, ठीक है अब यहाँ पर नोवल में क्या हुआ नोवल में सजाद की डेथ हो गई है ठीक है और जब सजाद की डेथ होती है उसके बिल्कुल थोड़ी देर बार रजा वापस घर आ जाता है ट्रोमा एक वाइफ के लिए एक वाइफ का हस्बंट डेथ एक बेटे का बाप डेथ ठीक है मर गया है तो यहां पे जो है हमारा पार्ट 3 जो था नोवल का वो भी एंड हो जाता है और साथ इसाथ फिर हमारा नेक्स पार्ट जो के 2001 ठीक है उसकी हिस्ट्री पर बेस करता है 9-11 के अटैक के उपर बेस करता है उसके बाद जो मुसल्मानों के साथ सूर्थे हाल इसके बेस करता है वो स्टार्ट हो जाता है जिस पार्ट का नाम है दस्पीट निसेसरी टू रिप्लेस लोस न्यू यॉक सिटी अफगानिस्तान 2001-2002 अब यहां पे क्या हुआ है यहां पे हैरी का हो जाता है मडर ठीक और जब हैरी का मडर हो जाता है न तो सारे शक वगेर बहुत कर साहरे है मतंस धेरिया है मतनार मनिद यहां फ्हानिस्ताय तो शूर्ट कर देते हूं इसकी को घ्याज हो जाती है जिप अब वह दुका अभी का अब की ना इक लड़की है और यहिए को होना है कि Kim basically Harry की बेटी है Harry किसका बेटा था James और Iles का ऐसे गया नह आब जो जो किम और में वो गटी है Harry की तो पूत Nothing अब जो Iles है और साथ में Hiroko है वो अकठ़्े स्वाइभ होते है ठीक है और वहां पर क्या होता है कि इना Harry की बेटी एक रहून के लिए आती है अब हैरी और जो रजा थे मैंने अपको बताया जैसा के वो कठे चल रहे थे तो वहां पर अटैक हो गया है हैरी के उपर और रजा के उपर सारे सिस्पीशिंस चल पड़े और रजा तो था उसको पता था कि अब उसने यहां से निकलना है खुद की जान बिसानी क्योंकि अब द्राइविग के तोड़े में आपर काम कर रहा है और वह कोशिश करता है कि अब्सक्राइब को यहां से टेक्सी ड्राइबर के चाहरे नुज योड़ कि निकाल दे निकाल दे कि हमयों से वापस बेज़ दे ठीक है और रजा मिलकर ना उसको निकालने की कोशिश करते हैं अब्दुला को देखके शछष्ट रागा जसे टेरिस्ट है और तब हम आपक्ड एन नंहीं कीन IST कार्जा को देती है तो पुलिस यह maior वहां нравится लेकिन नियू यॉएकग Kalidoten पंदुल्स पर्फटेश को पर चलय के प्लान थे यह अंगे अफचेहरी थे हैस मस्विक तक escape करवाया वहां से उस ताइम पे किम ने contact किया पुलिस से और पुलिस ने रेट किया restaurant के अंदर और mistakenly नोने arrest कर दिया रजा को instead of Abdullah अब क्या हुआ अब जो किम है वो वापस आती है हिरोकों के पास उसको सारा मामला पताती है हिरोकों को बड़ा गुसा आता उसका दिल तूट जाता कि उसके बेटे के साथ क्या हो गी है और तब जो किम है वो कोशिश करती है जो अथोरिटीज है उनसे contact करने की के ना आपने गलत बंदे को पकड़ डिया ऐसे से नहीं था यह तालबा नहीं था लेकिन अथोरिटीज कहती है कि तुमने बिल्कुल ठीक किया है तुमने गलती नहीं किया है जो तुमने बंदा हमें पकड़ाया वो बिल्कुल सही था हम इसको वापस करने वाले नहीं है तो सारी जो कोशिश किम की होती है वो बेकार चाहती है रिजा वा पुलिस ने क्या किया, क्यूं उसको लेके गए, सो मैनी क्वेस्टिन्स जो ने वो दिमाग में अराइज होते हैं, अब आपने प्रोलोग पढ़ा था ना, जब राइटर ने प्रोलोग डाला, उसके अंदर एक बंदा जेल में था, और जब नोवल एंडिंग हुआ, तो एक बंदे को जेल में लिया गया, ठीक है, ले जाया गया ना, तो इस से लगता है शायद जैसे कि वो रजा ही था, बाकी एक कंक्लियन जए हमने कुद निकालना है, यहां पर हमारी स्टोरी कुई खत्म, तेंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो, प्लीस सब्सक्राइब इस चैनल, दुआ में याद रखेगा, अलाहाफेज,